नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका वीडियो गुरु पे। और आज वीडियो गुरु में आपके सामने फिर से बात करेंगे हम बायोलॉजी की, और उस बायोलॉजी में बात करें ह्यूमन ब्लड यानी मानव रक्त। तो मानव रक्त की बात किया जाए तो कितने प्रकार के मानव रक्त होते हैं, कितने ग्रुप होते हैं? मानव रक्त में मुश्किल से चार ग्रुप, मुश्किल से यानी चार ही ग्रुप तो होता है, ए, बी, ए बी और ओ। ये अलग बात है कि पॉजिटिव नेगेटिव करेंगे तब सर कई हो जाएंगे। हाँ, O positive, O negative, A positive, A negative, B positive, B negative, A B positive और नेगेटिव, लेकिन मुख्य रूप से कितने होंगे? चार होंगे। रक्त के अध्ययन को, ब्लड के स्टडी को क्या कहते हैं? हिमेटोलॉजी। क्या कहते हैं? हिमेटोलॉजी। अरे बात समझ में, ब्लड को कितने भागों में डिवाइड करते हैं? ब्लड को दो भागों में, पहले प्लाज्मा, ब्लड कॉर्पसल्स, और फिर ब्लड कॉर्पसल्स को तीन भागों में डिवाइड करते हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और फिर प्लेटलेट्स। ठीक है, चलिए तो अब देखते हैं the blood group of human, मानव का रक्त समूह, यानी मानव का जो रक्त समूह है कितने प्रकार के होंगे? चार होते हैं, आपको भी कुछ देर पहले बताया और जनरली पता ही है कि मानव में चार प्रकार के रक्त होते हैं, ए, बी, ओ और ए बी। तो सर ये ब्लड ग्रुप की खोज किसके द्वारा की गई थी? कोई ना कोई तो बंदा होगा, कोई ना कोई तो साइंटिस्ट होंगे जो पता लगाए होंगे कि मानव की जो जितने सारे ह्यूमन बीइंग हैं उनमें से सब में अलग-अलग प्रकार के ब्लड पाए जाते हैं। सैल्यूट है ऐसे बंदे को यार जिसने पता लगाया, क्योंकि अभी लोगों की जिंदगियां बच रही है। अगर हमें पता नहीं होता तो पता नहीं किसके ब्लड किसमें चढ़ जाता। अरे बात समझ में, तो देखते हैं उस बंदे का नाम क्या है, किसने खोज की। Blood group was discovered by Karl Landsteiner in 1900 AD. रक्त समूह की खोज 1900 ईस्वी में कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। याद रहे, एग्जाम में पूछे जाते हैं कि रक्त समूह की खोज किसके द्वारा की गई? कार्ल लैंडस्टीनर के द्वारा की गई थी। कब की गई थी? 1900 ईस्वी में की गई थी। इसलिए साहब को 1930 में मेडिसिन यानी चिकित्सा का नोबेल अवार्ड मिला था। नोबेल अवार्ड मिला था इनको कब? 1930 में। अब सोचिए 1900 में खोज किया, 30 साल के बाद मिला, यानी सर मेहनत जाया कहीं नहीं जाता है।
पता है आज की जो जनरेशन है, हम लोग क्या हो गया है कि हम लोग सुबह से पढ़ाई करते हैं, फॉर्म भरते हैं और उम्मीद करते हैं हमारा रिजल्ट हो जाएगा। अब सोचिए इन्होंने 1900 ईस्वी में खोजा, अवार्ड कब मिला? 30 साल। तो कहा जाता है कि अगर पॉजिटिव थिंक, पॉजिटिव सोच के साथ हम तैयारी करेंगे तो हमारा जो फल है ऊपर वाले ने कहीं ना कहीं सोच रखा है। ठीक है, चलिए तो अब आज टॉपिक की बात करें। रक्त समूह की खोज 1900 ईस्वी में कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी, इसलिए इनको 1930 में नोबेल अवार्ड चिकित्सा का प्रदान किया गया था। अब सवाल उठता है सर, मानव का जो ग्रुप है, अलग-अलग ग्रुप होने के पीछे रीजन क्या है? The main reason behind the difference in the blood of a human is the glycoprotein. एकदम समझिएगा, ग्लाइकोप्रोटीन यानी ग्लाइकोप्रोटीन ही है जो लाल रक्त कणिकाओं में पाया जाता है, जिसे हम एंटीजन कहते हैं, और इसी एंटीजन के कारण अलग-अलग ग्रुप के ब्लड होते हैं। यानी ग्लाइकोप्रोटीन किसमें पाया जाता है? आरबीसी में। एंटीजन किसमें पाया जाएगा? आरबीसी में। और क्या होता है? एंटीबॉडी भी कुछ होता है, आइए देख लेते हैं। यानी the antigen of two types, antigen दो होगा, antigen A and antigen B. Antigen दो प्रकार के होते हैं, एंटीजन ए और antigen B. On the basis of the presence of antigen और glycoprotein there are four groups of blood in human being. Antigen या ग्लाइकोप्रोटीन की उपस्थिति के आधार पर मानव में रक्त के चार समूह होते हैं, A, B, A B and O. क्या होगा? A, B, A B and O. अरे बात समझ में? तो अब बात करेंगे एंटीजन और एंटीबॉडी की, क्योंकि इसी से हमारा डिसाइड करेगा ब्लड हम किसको देंगे, किससे लेंगे, किसको देंगे और किससे लेंगे। ठीक है, देखिए ग्लाइकोप्रोटीन के विपरीत an opposite type of glycoprotein is found in blood plasma. जबकि आरबीसी में पाया जा रहा था ग्लाइकोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन के अपोजिट एक प्रोटीन होता है जिसे हम एंटीबॉडी कहते हैं। तो एंटीबॉडी कह सकते हैं, एंटीबॉडी फाउंड इन प्लाज्मा और एंटीजन फाउंड इन किसमें? आरबीसी। हमेशा याद रखिएगा। और एंटीजन हमेशा कैपिटल से डिनोट करते हैं और एंटीबॉडी हमेशा स्मॉल से डिनोट करते हैं।
This is also of two types, यह भी दो प्रकार का होगा एंटीबॉडी भी, ए एन एंटीबॉडी बी, यानी एंटीबॉडी ए और एंटीबॉडी बी दोनों भी किसमें पाए जाएँगे? प्लाज्मा में पाए जाएँगे, जो ग्लाइकोप्रोटीन के अपोजिट होता है। तो आप कहते हैं कि इसके आधार पर चार प्रकार के ब्लड होंगे, ए बी, ए बी और ओ। अब समझना किसमें एंटीजन होगा और किसमें एंटीबॉडी होगा। अगर एंटीजन ए है ए में तो एंटीबॉडी बी होगा, एंटीजन एंटीबॉडी ए कभी नहीं होगा, क्योंकि एंटीजन और एंटीबॉडी ए कभी नहीं होगा, एंटीजन बी और एंटीबॉडी बी कभी नहीं होगा। ऐसा क्यों नहीं होता है? ऐसा इसलिए नहीं होता है क्योंकि सर अब सोचिए ना, प्लाज्मा क्या है? लिक्विड पार्ट है। आरबीसी क्या है? ये लिक्विड पार्ट नहीं है। अगर ये दोनों को मिक्स कर देंगे तो ब्लड हमारा स्पॉइल कर जाएगा ना, खराब हो जाएगा ना। इसलिए एंटीजन अगर ए होगा तो एंटीबॉडी बी होगा, बी में एंटीजन बी है तो एंटीबॉडी ए होगा, एंटीजन ए और बी दोनों होगा ए बी में और एंटीबॉडी एब्सेंट होगा, इस कारण से ये यूनिवर्सल डोनर है। एंटीजन ए बी एब्सेंट होगा, ओ में एंटीबॉडी होगा, इस कारण से ओ यूनिवर्सल डोनर है और ए बी यूनिवर्सल रिसेप्टर है। मैंने कहा कि antigen A, antigen antibody A, antigen B, antibody B can not live together, दोनों साथ में नहीं रहेंगे। दोनों साथ में रहेगा तो ब्लड क्या होगा? खराब हो जाएगा। ठीक है, क्लियर यहां तक? चलिए अब आगे देखें। अभी जो मैंने कहा वही कहानी यहां है। Antigen A and antibody A, antigen B and antibody B can't live together. Antigen A और एंटीबॉडी ए, एंटीजन बी और एंटीबॉडी बी एक साथ नहीं रह सकते हैं। In case of so happened, अगर ऐसा हो जाए तब क्या होगा? कुछ लोग होते हैं सर ऐसा कर देंगे तब क्या होगा? भाई कर दो, अगर हम कर दें तब क्या होगा? In case of so happened this get most sticky which spoils the blood, जिससे अत्यधिक चिपचिपे हो जाएँगे, जिससे रक्त खराब हो जाएगा। अब ऐसे समझाते हैं आपको, एक कंटेनर है, एक कंटेनर में वाटर है, ठीक है, ये वाटर है और एक दूसरा कंटेनर है, इसमें कर्ड है, दही, कर्ड, यानी एकदम इसके मॉलिक्यूल्स क्या होंगे, एकदम जुड़े होंगे, है ना। अब सोचिए अगर हम ये दोनों को मिक्स करेंगे तो क्या होगा, वाटर और कर्ड दोनों खराब हो जाएँगे। हो जाएगा ना खराब? भैया हमको वाटर को वाटर में ही मिक्स करना होगा, कर्ड को कर्ड में ही मिक्स करना होगा, तब खराब नहीं होगा। सेम एज यहां है, जहां प्लाज्मा हमारा लिक्विड पार्ट था, आरबीसी हमारा लिक्विड पार्ट नहीं है। अगर दोनों मिक्स करेंगे तो सर खराब ना हो जाएगा? क्यों? चिपचिपा हो जाएगा। अब चिपचिपा होगा तो ब्लड ट्रैवल नहीं करेगा, ब्लड ट्रैवल नहीं करेगा तो हम सांस नहीं ले पाएंगे, सफोकेशन होगा और फिर यानी समझ ही रहे हैं कि इंड कर जाएंगे हमारी लाइफ। क्लियर है यहां तक? चलिए आगे देखिए। तो इसे कहते क्या है? अगर चिपचिपा हो जाए इसे हम क्या कहेंगे? अग्लूटिनेशन कहेंगे। This is called agglutination of blood. इसे रक्त का अभिश्लेषण कहा जाता है। देयरफॉर इन ब्लड ट्रांसफ्यूजन, इसीलिए जब हम ब्लड डोनेट करते हैं, जिसे हम रक्त आधान कहते हैं, in blood transfusion adjustment of antigen and antibody should be done carefully. ऐसा नहीं है केवल हमारा ब्लड ग्रुप टेस्ट किया जाता है कि माइनस प्लस है, ये भी टेस्ट होता है ताकि जो अग्लूटिनेशन ना हो, ताकि रक्त का अभिश्लेषण ना हो सके, यानी ब्लड हमारा खराब ना हो सके। तो बताया ही, blood group O is called the universal donor. रक्त समूह ओ को सर्वव्यापी दाता दाता कहा जाता है क्योंकि इसमें कोई भी एंटीजन नहीं होगा। Blood group A B is called universal receptor because it does not contain any body, any antibody. रक्त समूह ए बी को सर्वव्यापी प्राप्तकर्ता कहा जाता है क्योंकि इसमें कोई भी एंटीबॉडी नहीं होता है। क्लियर है? यूनिवर्सल डोनर कौन? ओ। यूनिवर्सल रिसेप्टर कौन? ए बी। अगर यूनिवर्सल डोनर की बात करें तो सर कभी-कभी एग्जामिनर बहुत ज्यादा डीप जाता है तब प्रॉब्लम होता है। यूनिवर्सल डोनर ओ अगर पॉजिटिव नेगेटिव है तब क्या होगा? O negative is a universal donor, A B positive is a universal receptor. O negative universal donor, A B positive universal receptor. Receptor यानी लेंगे, डोनर यानी देंगे। ठीक है, आगे देखिए। अब एक क्वेश्चन बनता है कि कौन किसको ब्लड देगा, कौन किससे लेगा। कई बार समझिएगा, ए किसको देगा? ए अपने जात को देगा, यानी अपने खुद को देगा, ए और ए बी को देगा। किससे लेगा? ए और ओ से लेगा, ए और ओ से लेगा। बी किससे, किसको देगा? B can donate B and A B, can receipt B and O. A B बड़ा चालाक है। एक बार पता है, मैं आपको बताऊं, एक क्वेश्चन आया है, इंटरनेशनल बेगर, अंतर्राष्ट्रीय भिखारी किस ब्लड ग्रुप को कहते हैं? सर ए बी को अंतर्राष्ट्रीय भिखारी कहते हैं। क्यों ऐसा क्यों है? लेगा सबसे, लेकिन भैया देंगे हम केवल अपने वालों को, देंगे अपने वालों को, क्योंकि एंटीजन पाया जाता है इसमें। और ओ बेचारा सीधा कैन डोनेट, सबको दे देंगे, लेकिन लेंगे किससे? केवल अपने वाले से। तो हमेशा याद रखिएगा, ये आपके एग्जाम में कई बार पूछा जाता है किसको लेगा किसको देगा। ठीक है, क्लियर है यहां तक? A B universal receptor, O universal donor. अब देखिए एक आता है आर एच फैक्टर। अब आप सोच रहे हो सर आर एच फैक्टर ने बताया नहीं, आपने प्लस माइनस तो कह दिया, कैसे डिसाइड करेंगे? In the year 1940 Landsteiner and Wiener discovered a different type of antigen in the blood. वर्ष 1940 में लैंडस्टीनर और वीनर साहब ने रक्त में एक अलग प्रकार के एंटीजन की खोज की। कहां से खोज की? They discovered in the rhesus monkey Africa, therefore it is called RH factor. अब देखिए रेसस मंकी से खोजा, इसी के नाम पर पड़ गया आरएच फैक्टर, इसी के नाम पर पड़ गया आरएच फैक्टर, जिसे आरएच कारक कहा जाता है। अब ये जिसमें होगा उसका ब्लड पॉजिटिव होगा, ये जिसमें नहीं होगा उसका ब्लड नेगेटिव होगा। यानी in the blood of that person it is found their blood is called RH positive. जिस व्यक्ति के रक्त में ये पाया जाएगा उनके रक्त को आरएच पॉजिटिव कहेंगे, और जिनके ब्लड में नहीं पाया जाएगा उनको आरएच नेगेटिव कहेंगे। और पूरे वर्ल्ड में 85% के ब्लड में पाया जाता है, यानी पॉजिटिव वाले 85% होते हैं। क्लियर है यहां तक? आगे देखिए, तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन जब करते हैं हम, at the time of blood transfusion the RH factor is also tested. रक्त आधान के समय आरएच कारक का भी परीक्षण किया जाता है। ऐसा नहीं है केवल एंटीबॉडी और एंटीजन टेस्ट कर लिए, नहीं, आरएच फैक्टर भी टेस्ट होगा। क्यों? RH positive is given to RH positive, यानी पॉजिटिव वाले पॉजिटिव को देंगे। RH negative is given to RH negative only. RH positive वाले पॉजिटिव को, नेगेटिव वाले नेगेटिव को देंगे, लेकिन एक मात्र ऐसा है ओ नेगेटिव जो सबको देता है।
सबको देता है, ठीक है, क्योंकि आर एच फैक्टर इसमें है ही नहीं। अब सोचो सर आर एच फैक्टर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, नेगेटिव वालों को तो दे ही रहा है, पॉजिटिव वालों को तो देगा ही। आर एच फैक्टर नहीं होने के कारण ही ऐसा करता है ना, ठीक है। देखिए अब सर सोचेंगे कि सर अगर हम दे ही देंगे, पॉजिटिव वाले नेगेटिव को दे देंगे, नेगेटिव वाले पॉजिटिव को देंगे, तब क्या होगा? If the blood of R H positive blood group is transfer to a person with R H negative blood group, यदि आर एच पॉजिटिव रक्त आर एच नेगेटिव रक्त वाले व्यक्ति को दिया जाता हो, then due to the less quantity for the first time, तो प्रथम बार कम मात्रा होने के कारण कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन ये अगर प्रक्रिया हम बार बार करें, अच्छा एक बार कुछ नहीं हुआ दोबारा करें क्या होगा सर? दोबारा अगर ये गलती कर बैठे ना तो जिनको ब्लड चढ़ाएँगे आप वो क्या होगा, उनकी मृत्यु हो जाएगी, ठीक है। हो सकता है ऊपर वाले ने कहा बेटा एक बार में गलती माफ कर दें तुम्हारी, क्योंकि एक बार तो गलती सबसे होती है, यानी लेस क्वांटिटी है ना, क्योंकि हम एक बार में ब्लड डोनेट कितना करते हैं, 300 एम एल। एक बार में ब्लड डोनेट कितना करते हैं, 300 एम एल करते हैं। तो दूसरी बार जब गलती करेंगे तो व्यक्ति की मृत्यु हो जाएगी। क्लियर? अरे बात समझ में? चलिए, तो ये हमने देखा ब्लड ट्रांसफ्यूजन, ब्लड ग्रुप कितने प्रकार के होंगे, ब्लड ग्रुप की खोज किसके द्वारा की गई, और फिर आरएच फैक्टर, आरएच फैक्टर की खोज किसने की, किसमें पॉजिटिव होगा किसमें नेगेटिव होगा। और सबसे बड़ी चीज याद रखना क्या है, कैन डोनेट कैन रिसिप्ट, किससे हम ब्लड को लेंगे और किससे देंगे। ये बार बार एग्जाम हॉल में हम गलती कर बैठते हैं, इसीलिए वीडियो को दोबारा देखिए, कॉन्सेप्ट समझिए और फिर एग्जाम देंगे तो आसानी से एग्जाम क्लियर होगा। चलिए, तो यकीनन इस लेक्चर के जरिए आपका कॉन्सेप्ट और क्लियर हुआ होगा। आज यहीं तक, मिलेंगे नए लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।